आउज़ बिल्लाहिमिन शयत्वान रौजीम बिसमिल्लाहिर रौक्मान रहीम असलाम लेकूम दोस्तों उमीद है आप लोग खेरियत से होंगे और मौसिन भाई के चैनल विर्चुल स्टूरेंट सर्पोर्ट सर्विस से काफी कुछ सीख रहे होंगे दोस्तों मेरी जितनी वी वीडियोस होती हैं वो फिरस आपको आइडिया देने के लिए होती हैं कि आपने अफाइन्मेंट्स या जिडिबी या क्विजिस को कैसे सॉल्व करना है तो आप उनको एजन आइडिया ही कंसीडर किया करें और अगर उसमें कोई गलती या कोई अडिशन या सब्स्ट्रेक वीडियो जो है आप लोगों तक पहुंच सके दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो मार्केटिंग मैनेजमेंट का जो हमारा जीडिबी नंबर वन आया हूँ है उस हवाले से हैं तो चलिए हम सब से पहले अपने जीडिबी की रिक्वायर्मेंट्स को देखते हैं इसमे में एक कंपनी का बताया गया तोयता इंडस पाकिस्तान इस वन फ लीडिंग मैनिस्टर और सेलर इन पाकिस्तान विद कॉइट और सिगनिफिकेंट मार्केट शेर अवरल मार्केट ग्रोर एट इस अलसो है विडिदी कंपनी सेलिंग एवन और वहीकल अनुली दन दे बिफ असे कंपनी क्राँ टोयता कर phροंड पूल स्सूर और करो प्रोकां करोंटी क्रोला इवन सेलिंग सेलिगे सेलिंग का लुपित है तोयटा करोवा अनुली क्रोला इंड इस अंर सिग्रोन गौर्ष जीका क्रोला थ kald proach in the case of Toyota Fortuner and Toyota Review let's assume that the growth rate of the market is not much as in case of Toyota Corolla but also have considerable market share in their name whereas in Toyota Avazina it have not yet been able to grab considerable market share as in the case of other dotacar especially when the growth rate of the market is considerably high this is our case of Toyota industry and what we have to discuss considering the above provide scenario in which quadrant cash flow question mark star and dawns of BCG matrix Toyota Corolla Toyota Fortuner and Toyota Review and Toyota Avazina Falls हमने ये बताना है कि कौन सी इस company की जो गाड़ी है वो कौन से BCG matrix के अंदर fall करती है और हमने फिरफ जो है यहां पे हमें बताया गया कि simply mention the name of quadrant long with the name of the vehicle हमने फिरफ ये बताना है कि कौन से quadrant के अंदर वो fall करती है और वो कौन सी वहीकल है no explanation is required हमने उसकी explanation नहीं देनी है और ये चार नंबर का है हमारा मतलब इतना portion उसके बाद second requirement for this GDB is also provide a logical one linear argument हमने जो है एकी line का argument बताना है logical as how the company should react to any product falling in the category of dogs जब किसी company के जो कोई product है वो dogs के अंदर fall करती है तो in that condition what should company do इस फूरत के अंदर जो है company क्या करती है यह हमने बताना है हमारे पर दो requirement friends जी चलिए हम इसके solution की तरफ चलते हैं इसके solution में दोफ तो solution को आल करने पे पहले मैंने जो है कुछ वदूरी समझा कि आप लोगों से एक information शेयर करूं जिफ को समाझे करने के बाद जो है हम easily जो है यह कर सकते हैं कि हमारा जो है जी डी बी बिल्कुल असानी के साथ fall हो जाए तो मैंने यह सौचा कि इस information को बताना पहले जो दूरी है अब देखें यहां पर मैंने जो है एक बनाया हुआ है यह डायाग्राम इस डायाग्राम से हमें जो है easily मतलब पता चल सकता है कि हम जो है क्या करेंगे हमारे जो केफिव हैं उन हवाले से तो इसमें देखें हमें इस डायाग्राम के अंदर मैंने दो चीवे लिए एक relative market share है दूसरा market growth rate है अब देखें high है और low market share है इस पी तरह market growth rate जो है वो भी low और high है अब देखें जो star है वो high market share हो जाएगा और high growth हो जाएगा इसी तरह अगर हम question mark पे आते हैं तो इनका जो share है वो low होगा और जो growth है वो high होगी इसी तरह हम cash काओ पे आते हैं तो वो हमारा low इसकी growth होगी और इसका जो share है वो high होगा इसी तरह अगर हम dogs पे आते हैं तो इसकी market growth भी low है और इसका जो share है relative वो भी low है और यहां पे मैंने लिख वी दिया है stars इसमें company के high share high growth होती है question mark इ इसमें company के high share and low growth होती है और इसके पाँ dogs है dogs में क्या होता है जी low share होती है company के पास और low growth होती है तो चलिए अब हम लोग अपने GDP को देखते हैं इसमें first जह है हमारे पाँ Toyota Corolla है जी Toyota Corolla का में बताया हू है Toyota Corolla is one of the most failing model of company Toyota Indes and its lowest price Toyota car assembly in Pakistan Toyota Corolla has grabbed a major share major share means it means that they are considering high share in the Pakistani market where the market has high growth rate as well अब देखें high share है high growth है तो यहां पे जो है मैंने आपको पहले भी बताया जिसके high share होंगे high growth होगा वो star के अंदर fall करेगी तो हमारी Toyota Corolla है this is basically fall in star quadrant इसके बाद जो है हमारे पास एक और कार का model है जिसमें Toyota Frontier है Frontier है Frontier है और Toyota Revo है इसमें देखें हम paragraph अगर पढ़ते हैं तो Toyota Frontier and Toyota Revo are two other model which are doing very good however in case of Toyota Frontier and Toyota Revo let's assume that the growth rate of the market is not much इसका मतलब भी है हमारा growth rate कम है and Toyota Corolla but they have also considerable high market share और हमारा जो market share है that is extremely high it means के we have low growth and high share and this core model is basically falling in the cash cow तो यह यहां पर मैंने cash cow लिख दिया है यह यहां पर आगया कि यह दो जो model and cash cow के अंदर fall करते हैं now we have seen the last company last car model that is Toyota Avazina Toyota Avazina का हम जी paragraph पढ़ते हैं जो हमें उपर case दिया गया यह paragraph basically मैंने वहीं से लिया है और यहां पर फिरस मैंने इनको highlight किया हुए है मतलब market share को और growth को तो आप भी अगर paragraph पढ़ेंगे तो आपको easily जो है वो बता चल जाएगा के कौन सी मतलब quadrant के अंदर fall करता है अब Toyota Avazina के है जी we are in case of Toyota Avazina it is not yet been able to grab considerable market share considerable मुराद भी huge होता है जी as in the case of other Toyota cars especially when growth rate of the market is considerably high अब देखें इसमें high market share है और high market growth rate है तो it means के this car is falling in the star category और star quadrant के अंदर आ जाएगा जी BCG का हमारा तो यह Toyota Avazino के साथ होगा जी यह तो था हमारा first question इसमें last में हमें एक और requirement ही कि is the company is falling in dogs category तो वेन जो है company क्या करेगी तो अगर कोई company मतलब dogs के अंदर फाल करती है it means का इस company के जो है share वो भी लो है है और growth जो है वो भी लो है तो इस सुरत में company क्या करेगी तो company खतम कर लेती है मतलब वह वाला जो model है यह जो product है वो basically company खतम कर देगी तो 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 यह था हमारा जीटीब आप फस्ट इसी मतलब bcg matrix को समझीए उसके साथ मैंने उर्दू के अंदर भी लिख दिया है तो उर्दू को आप देखिए और फिर आप यह paragraph को मितलब अलग अलग करके पढ़िए जैसे मैंने पढ़ा है उसमें आप identify कीजिए मितलब market share and growth rate then you have put in this bcg matrix और इसके अंदर put कीजिए फिर आपको इसली पता चाहिए जाएगा कि वो किस quadrant के अंदर fall करता है in the end I have discussed about the dogs category in which any company is falling then this company will fail off immediately और वो company जो है immediately fail off हो जाती है तो दोस्तों यह था हमारा JTB हमारी मतलब जो है MKT501 का तो उमीद है आप लोगों को idea मिल गया होका आप लोग muffin भाई का channel देखते रहिए और muffin भाई को दौव में याद रखिए thank you very much दोस्तों अला अफिफ